हमने यहाँ एक समकोण त्रिभुज ए बी सी लिया है, जहाँ बी समकोण है। त्रिभुज ए बी सी हमने लिया जहाँ कोण बी बराबर 90 अंश, यानी त्रिभुज ए बी सी क्या हुआ? समकोण त्रिभुज। अब यदि हमें इस समकोण त्रिभुज में कोण ए का मान पता हो तो आप कोण सी का मान ज्ञात कर सकते हैं। यदि कोण सी का मान ज्ञात हो तो हम कोण ए का मान ज्ञात कर सकते हैं, क्योंकि बी, कोण बी का मान हमें ज्ञात है। क्या कोई ऐसा संबंध ए और सी के बीच में है जिससे हम ए ज्ञात होने पर सीधे तौर पे सी और सी ज्ञात होने पर सीधे तौर पे ए ज्ञात कर सकते हैं? चलिए देखते हैं। चूंकि हम जानते हैं कि त्रिभुज एबीसी में तीनों कोणों का योग कितना होगा? 180 अंश। अब चूंकि कोण बी समकोण है तो बी का मान, कोण बी का मान हम कितना लिखेंगे? 90 अंश। तो ये हम इस तरीके से प्राप्त कर सकते हैं। अब इसे और हल करने पर हमें क्या मिलेगा? कोण ए धन कोण सी बराबर 180 अंश ऋण 90 अंश पक्षांतर पर। इस प्रकार हमें मिला कोण ए धन कोण सी बराबर 90 अंश, यानी कि इन दोनों कोणों का योग कितना होगा? 90 अंश होगा। इस स्थिति में हम क्या कहेंगे? यानी कोण ए व कोण सी पूरक कोण है, पूरक कोण की परिभाषा से। तो अब हम कोण ए के ज्ञात होने पर सीधे तौर पे कोण सी या कोण सी ज्ञात होने पर सीधे तौर पे कोण ए निकाल सकते हैं। कैसे? यदि हम मान लें कोण ए थीटा है, हम ले लेते हैं कोण ए बराबर थीटा, तब इस संबंध से क्या कह सकते हैं हम? कोण सी कितना होगा? कोण सी बराबर 90 डिग्री माइनस थीटा हो जाएगा, क्योंकि इन दोनों कोणों का जो योग है वो 90 डिग्री है। तो यहाँ पर आपका आ गया कोण सी का मान हम लिख सकते हैं डिग्री माइनस थीटा। चलिए अब हम इन दोनों कोणों के लिए जो कि न्यून कोण है समकोण त्रिभुज के, इनके लिए त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात करते हैं। चलिए आगे देखते हैं। तो चलिए इस समकोण त्रिभुज एबीसी के न्यून कोण कोण ए और दूसरे न्यून कोण सी के लिए हम त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात करते हैं। तो सबसे पहले हम ले लेते हैं कोण ए के लिए। कोण ए बराबर थीटा के लिए त्रिकोणमितीय अनुपात।
तो सबसे पहले हम ज्ञात कर लेते हैं। तो पहले हम न्यून कोण ए के लिए, जिसे हमने थीटा माना है, त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम ज्ञात कर लेते हैं साइन थीटा। साइन थीटा क्या होगा? न्यून कोण के सम्मुख भुजा लंब, यानी कि BC बटे कर्ण हो गया हमारा AC। लंब बटे कर्ण से ये हो गया BC बटे AC। इसी प्रकार कॉस थीटा का मान ले लेते हैं। कॉस थीटा बराबर, चूंकि ये लंब है थीटा के लिए, तो ये हुआ आधार AB बटा अगेन कर्ण AC, तो ये हुआ AB बटा AC। फिर से हम ज्ञात कर लें टेन थीटा, यानी कि लंब बटे आधार, तो BC बटा AB। ये ज्ञात होने के बाद कोसेक, इसे ज्ञात करना कोई मुश्किल बात नहीं है। इसका विलोम या हम कहें कोसेक थीटा जो होता है वो होता है कर्ण बटे लंब, तो हम लिख सकते हैं AC बटा BC। बिल्कुल उसी प्रकार सेक थीटा हो जाएगा AC बटा AB और कॉट थीटा हो जाएगा AB बटा BC। अब हम दूसरे न्यून कोण, कोण C की बात करते हैं। कोण C बराबर 90 डिग्री माइनस थीटा के लिए के लिए त्रिकोणमितीय अनुपात। चलिए बिल्कुल इसी प्रकार अब हम कहेंगे sine 90 degree minus theta is equal to, अब देखिए हमारा न्यून कोण अब है C, इसके सम्मुख भुजा अब लंब होगी, तो ए बी लंब बटे कर्ण, तो ए बी बटे कर्ण हमारा वही है ए सी। बिल्कुल उसी प्रकार यदि हम ज्ञात करें cos 90 minus theta, 90 degree minus theta is equal to, अब आधार चूंकि ये लंब है कोण C के सापेक्ष, तो आधार होगा BC, तो BC बटे AC। फिर हम ज्ञात कर लें tan 90 minus theta, tan 90 degree minus theta, again हम बात करेंगे तो लंब बटे आधार, इसके लिए लंब ये है और आधार BC, लंब है AB, AB बटा BC। चलिए बात कर लें कोसेक की। Cosec 90 degree minus theta, बिल्कुल उसी प्रकार जैसे हमने पहले देखा था, कर्ण बटे लंब, तो कर्ण AC और 90 माइनस थीटा के लिए लंब AB।
Sec 90 minus theta 90 degree minus theta, इसका विलोम ले लेते हैं ए सी बटा बी सी क्योंकि कर्ण बटे आधार, और कॉट 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर बी सी बटा ए बी यानी कि आधार बटे लंब। ये जो हमें त्रिकोणमितीय अनुपात प्राप्त हुए हैं अलग अलग न्यूनकोण के लिए, इनका यदि हम अध्ययन करें, इनके तुल, इनकी तुलना की जाए तो हम देख सकते हैं कि साइन 90 माइनस थीटा के लिए हमें मिला है ए बी बटा ए सी और इस, इसी वैल्यू को आप यहाँ देखें कॉस थीटा के लिए भी आपके पास ए बी बटा ए सी मिल रहा है। यानी तुलना करने के बाद हम यहाँ पर कह सकते हैं कि sine 90 minus 90 degree minus theta की जो वैल्यू आई है, वही वैल्यू कॉस थीटा की है। हम इसे इस प्रकार लिख सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही यदि हम आगे बढ़ें तो आप देखेंगे cos 90 degree minus theta के लिए हमें मिला है बी सी बटा ए सी जो कि साइन साइन थीटा बराबर भी बी सी बटे ए सी है। तो इसे किस प्रकार लिखा जा सकता है? Cos 90 degree minus theta बराबर साइन थीटा लिख सकते हैं हम। आगे इसी प्रकार अपनी तुलना, तुलनात्मक अध्ययन हम करते रहें तो हम देखेंगे tan 90 degree minus theta की वैल्यू देखिए ए बी बटा बी सी जो कि आपको यहाँ पे कॉट थीटा के लिए दिखाई दे रहा है। ये देखिए कॉट थीटा ए बी बटा बी सी और यहाँ tan 90 minus degree tan 90 degree minus theta जो है वो भी ए बी बटा बी सी। तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर? Tan 90 degree minus theta बराबर कॉट थीटा। ये तुलना करके हम लेके आ रहे हैं। बिल्कुल इसी प्रकार अगला बढ़ते हैं। देखिए कोसेक 90 डिग्री माइनस थीटा, मैं यहाँ पहले लिख देती हूँ कोसेक 90 डिग्री माइनस थीटा। अब ये देखते हैं कि इसके लिए जो हमें मान मिला है वो किसके समान है। तो यहाँ पर देखिए ए सी बटा ए बी, ये देखिए ए सी बटा ए बी। तो कोसेक 90 माइनस थीटा का जो मान आ रहा है 90 डिग्री माइनस थीटा के लिए वो सेक थीटा के बराबर आ रहा है। तो यहाँ पे लिखा जा सकता है सेक थीटा। आगे बढ़ें तो देखिए sec 90 degree minus theta बराबर ए सी बटा बी सी। तो देखिए यहाँ पर कोसेक के लिए कोसेक थीटा बराबर ए सी बटा बी सी, तो हम क्या लिखेंगे? सेक 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर कोसेक थीटा। और लास्ट हम ले लेते हैं कॉट के लिए, तो कॉट 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर आ रहा है बी सी बटा ए बी। तो आप ये देखेंगे कि टेन थीटा जो हमने थीटा कोण ए के लिए जो निकाला था वो मिला था हमें बी सी बटा ए बी। तो इसे लिखा जा सकता है कॉट 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर टेन थीटा।
तो आप यहाँ देख सकते हैं कि हमें साइन 90 डिग्री माइनस थीटा कितना मिला? Cos theta. Cos 90 degree minus theta sine theta. Tan 90 degree minus theta cot theta. Cosec 90 degree minus theta sec theta और सेक 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर कोसेक थीटा। इसी प्रकार कॉट 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर टेन थीटा। इसे हम कहते हैं पूरक कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात। ये छह त्रिकोणमितीय अनुपात आपको इनके जो संबंध है वो आपको याद होने चाहिए। सोचें एवं चर्चा करें। क्या उपरोक्त संबंध theta greater than equal to zero degree and less than equal to 90 degree के सभी मानों के लिए सत्य है? करके देखें। पूरक कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपातों के संबंध का प्रयोग करके नीचे की सारणी को पूर्ण कीजिए।